कि आद हमारे शेक में पैड के उपर यहूं की विदाई हो रही है और इस पैड के गयों के लाज़ा लगाएंगे और आगे आगे हम इसके उपर हमारे पास 15-0-23 गन्ना बंसी की वराइटी है और यहां हम नारी में गन्ना लगाएंगे और बैड पर हमारा यूँ होगा और हमने नर्फरी चायर कर रखी है और आगे आगे हम इसके साथ घंजी वाम रखे रख रहे हैं यह जैविश तरीके से क्यार की हुई हमारी फसले होंगी और हम थेट में मातर 15-0-23 गन्ने की नर्फरी क्यार करके डेड़ से दो क्वंटर ही बीज लगाते हैं और यह मशीन हमने स्वेम ही क्यार की है यह एक साथ कम से कम तीन से क्यार भी जाई अलग-अलग क्यार की खर्थिश्की है बैड़ पे क्यों हो जाता है और नारी में जनना लग जाता है यह मशीन हमने क्यार की है अब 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 आजए और यह मेरे द्वारा खुद ही मशीन क्यार की हुई है यह बैड पे तो क्योंट प्रकार की खर्थिश्की हमना लग जाएगा इस तरह जो पिशान बाई करें तो एक साथ दो फचले बैशन है और उसको पिजी भी प्रकार का कोई भी आता नहीं होगा और कम से कम जायिक में तीन सो से साधे तीन सु क्योंट प्रथिश्क नाएगी और आज से दस क्योंटल यह हो जाएगा और इस गेहुपी हम मार्किट वैलू साधे पांच अजार उपे परती क्योंटल बेच रहे हैं और गन्ने का हम घूड खांड शक्कर त्यार कर रहे हैं घूड अमारा मार्किट में 80 रुपे किलो बिकता है शक्कर हमारी सो और खांड अमारी 160 रुपे क्योंटल जाती है किसी भी परकार का कोई उन्चान नहीं होगा हम राजी उजिक्षित भाई की पत्रती है यह खेती कर रहे हैं सबीकिसान बैयों को राम राम मेरा नाम तकदीर सिंग गाउंस रूला जिला जजजर है मैं पिछले पांच साल से जैवी खेती कर रहा हूँ जिसमें मैं अपने खेत में जीवामरत वैगंजीवामरत का प्रियोग कर रहा हूँ मैंने पिछले पांच साल में अपने खेत में कोई भी रसायनी खात, कीट ना सक या खर्पतवार ना सक का प्रियोग नहीं किया है हमने बैड पर ये बंसी गयों लगा रखा है जो की खाने में बहुती स्वाधिस्ट है और पोसक ततों से भरपूर है और ये देशी वरायटी है इस से अच्छा खाने में कोई भी गयों नहीं है अगर किसी भाई को बंसी गयों की जरूर तो हमारे दिये गए फोन नंबर पर संपरक करें मेरा फोन नंबर है स्टान में अठाइस बावन तेरा चासत गयों का भाव हमने साड़े पांट हुजार उपे प्रती क्वेंटर के इसाब से रख दिया है अगर किसी किसान भाई को गयों की जरूर तो दो हजार रुपे उसको पहले हमारे बैंक अकाउंट में जमा करवाने होंगे उसके बाद हम उसकी गयों की बुकिंग सरूर कर देंगे और नाली में हमने ये गन्ना लगा है पोज चार करके गन्ने की वरायटी 15-0-23 है और नाली से नाली की दूरी हमारी साड़े चार फूट है और गन्ने में पोज से पोज की दूरी देड़ फूट है इस गन्ने की ये अरली वरायटी में गन्ना आता है और इस गन्ने में का बहुत अच्छा बनता है और इसकी रिकावरी भी लगभग 14-15 किलो है परती क्यूएंटल में और जल्दी तैयार हो जाता है और गन्ना खाने में भी बहुत अच्छा है अगर किसी बाई को जरूर तो तो हमारे दिये गए फोन नंबर पर संप्रक करे धन्ये वागा